तो नमस्कार दोस्तो स्वागत है आप सभी का SSC ग्यानशाला में ग्यानशाला देम्पल ओफ नॉलेजज जी हां जी ग्यानशाला में हम शुरू करने जा रहे हैं आज से आपकी geography की classes भुगोल की कक्षाएं शुरू करने जा रहे हैं तो भुगोल के अंतरगत हमें क्या क्या पढ़ना होता है पहले हम उस पर discuss करते हैं क्योंकि यह हमारी पूरी introductory class है हम कैसे study करने वाले हैं उसका पूरा plan इस वीडियो में आपको मिलने वाला है और तो और साथ में इस बार हमने तय किया है कि हम पूरी की पूरी study करेंगे हमारे direct map के उपर क्योंकि geography में यदि हम जितना map का use करते हैं उतना ही चीजों को learn करने में हमारे लिए क्या हो जाती आसानी हो जाती है तो यहाँ पर हम बात करते हैं कि geography की मुख्य रूप से देखा जाए तो दो ब्रांचे हैं दो ब्रांचे हैं एक है आपके physical geography और दूसरी है human geography physical geography और human geography यानि कि आपके भौतिक भूगोल मेरे विध्यारतियों मैं दोनों भाशाओं का यहाँ पर प्रियोग करूंगा भौतिक भूगोल और मानव भूगोल इन दो भूगोल के अंदर हम इसको विभाजित करते हैं कक्षा 11 के अंदर 11 के बच्चे जो इस वीडियो को दे यह वीडियो जो है वो दोनों ही कख्षाओं के लिए उपयोगी है क्योंकि यह भूगोल का इंट्रोटेक्टरी वीडियो है कि भूगोल में अपने को क्या-क्या पढ़ना होता है क्या-क्या चीजों को समझना होता है तो physical geography के अंतर गहत हमें क्या-क्या पढ़ना होता है ब में पढ़ना होता है बच्छो इसके अंतरगत जयव मंडल के बारे में जहां सारे मंडल मिल जाते हैं वह मंडल केहलाता है जयव मंडल यानि कि आपको इसके अंदर लीथोईS comida आपके एरिस्पेर इन सभी के बारे में हमें यहाँ पर पढ़ना होता है और यहाँ पर बात करें यूमन जोग्राफी की तो यूमन जोग्राफी के अंतर करते हैं यूमन की बात करते हैं मानव की बात करते हैं उसके उपर बात करते हैं, तो इसके अंदर हमें क्या पढ़ना होता है बच्चों, इसके अंदर हमें बात करना पढ़ेगा अलग-अलग परजातियों के बारे में, हमें बात करना पढ़ेगा उनकी प्रवास के बारे में, हमें बात करनी पढ़ेगी उनकी जनसंख्या के बार कि वो natural resources कौन-कौन से use करते हैं, तो प्रवा, settlement, आपके आगया, population आगयी, इन सब चीजों के बारे में हमें human geography के अंतरगत study करनी होती है, तो class 12 के बच्चों के लिए हमें human geography और class 11 के बच्चों को पढ़नी होती है, physical geography, ये दोनों ही geography आपके सभी exam में काम आती है, क्योंकि हम इस बार ये इस तरीके से हम chapter को पढ़ेंगे, इतना interactive chapter को करेंगे, इतना मरुरंजनात्मक chapter को करने वाले हैं, कि केवल हम geography के इस chapter के माध्यम से और कितने तरीके के question बन सकते हैं, और कितने तरीके की चीज़े बन सकती हैं, उन सब के बारे में बात करने वाले हैं, एक एक च बना लिया है कि मुझे भुगोल विशय को पढ़ना है तो हमारे दिलो दिमाग में एक चीज उबर जाती है और वो चीज है ये ग्लोब जी हाँ ग्लोब हमारे दिलो दिमाग में उबर जाता है हम समझ लेता है कि हमें क्या पढ़ना है जी हमें इस ग्लोब की स्टडी करनी है ह हमें पृत्वी के बारे में जानना है, हमें पृत्वी के बारे में समझना है, कि पृत्वी किसे बनी है, पृत्वी के अंदर भूगंब कैसे आते हैं, पृत्वी के अंदर ज्वाला मुख्या, ज्वाला मुख्य जो बनी है, वो कैसे बनी है, हमारे बारिश क्यों आती है यह सब इस फिजिकल जोग्राफी के अंतरगत देखते हैं यूमन जोग्राफी के अंतरगत हम यहाँ पर देखते हैं कि यह सारी पॉपूलेशन कैसी है कॉंटिनेंट किसे कहते हैं ओशन किसे कहते हैं इन सब के बारे में स्टडी करते हैं तो आईए सबसे पहले उनी से ले लेते हैं पहले इसी चीज को समझ लेते हैं कि हमें basic geography क्या है उसके बारे में हम यहाँ पर study कर लेते हैं तो चलिए शुरू करते हैं देखे बच्चो अगर मैं बात करूँ globe की तो इस globe को अगर यहाँ पर मैं खोल के रख दूँ ऐसे अगर पूरा तो यह कुछ इस तरीके से दिखेगा यहाँ पर यह कुछ landmass आपको दिखाई दे रहे बड़े-बड़े landmass दिखाई दे रहे बच् महादीप देखने को दिख रहे हैं आपको बिलकुल अच्छे से कौन-कौन से महादीप दिखाई दे रहे हैं तो बच्चो देखिए महादीपों की बात करें तो सबसे बड़े महादीप की बात करें तो सबसे बड़े महादीप की बात करें तो सबसे बड़े महादीप है बच्चो एशिया कौन है episode number पर अमने लगा दिया इषिया दूसरे number पर कौन नमबर बच्चो देख लीजिए area wise कौन आ रहा है अफरीका कौन आ रहा है बच्चो एशिया second number पर कौन होगया अफरीका देखिये trick नहीं है चीजे आपको मानचितर से याद हो जाएगी और आप गोगे सर वह मज़ा आ गया तो पहले नमबर पर कौन है एशिया दूसरे पर कौन आ गया अफरीका तीसरे नमबर पर कौन है बच्छो तीसरे नमबर पर है नौर्थ अमेरिका और चौथे नमबर पर कौन है बच्चो चौथे नमबर पर है South America ठीक है ना कैसे ले हम 1, 2, 3 and 4 ठीक है 1, 2, 3 and 4 च्यार हो चुके हैं पांचवे नमबर पर कौन आएगा पांचवे नमबर पर है आपके Antarctica जी हाँ एरिया के उपर बात करें अगर according to area हम बात कर रहे हैं बच्चो तो area के according पांचवे नमबर पर कौन आगया Antarctica आगया चठ नमबर पर कौन आएगा ये आएगा कि ये आएगा तो चटे नमबर पर बच्चो आप बताएंगे कौन सा आएगा यूरोप आएगा तो चटा नमबर किसका है यूरोप का और सबसे लास्ट में साथवा नंबर किसका रखा गया है आस्ट्रेलिया का रखा गया है तो कुल मिला के आपने देख लीजे एक चीज़ सीख ली कैसे चीज़ सीख ली वहीज आपको इतना देखना है किस तरह हमने याद करना इसको area वाई सबसे बड़ा कौन है Asia 1,2 किस तरह याद करेंगे 1,2,3,4,5,6,7 फिर से repeat करेंगे 1,2,3,4,5,6,7 यानि कि हमने इस तरह के से क्या कर लिए सारे के सारे continent के नाम याद कर लिए और ये भी याद कर लिया कि according to area सबसे बड़ा कौन है तो सबसे बड़ा है Asia, Asia के बाद दूसरे नमबर पर आ गया Africa, तीसरे नमबर पर North America, चौथे नमबर पर South America, पांचवे नमबर पर आपके Antarctica, छटे नमबर पर Europe, और साथवे नमबर पर आ जाता है Australia अब according to population बात करें अगर हम, तो population के अगर बात करेंगे बच्चों, तो यहाँ पर कुछ ज़्यादा बड़ा हमें change नहीं करना है, कुछ बहुत बड़े बदलाव हमें यहाँ पर करने के आवशकता है ही नहीं, यहाँ पर अगर मैं बात करूं, जन संख्या के आधार पर continent बटे हुए है, अगर मैं इसके ओपर बात करूंगा, तो यहाँ पर पहले नंबर अभी भी क्या है बच्चों, एशिया ही रहेगा, पहले नंबर पर आपके एशिया है, दूसरे नंबर पर अभी भी क्या है, अफरीका ही है, बट तीसरा नंबर जो है, इस बार हम देंगे यूरोब को, यहाँ पर तीसरा नंबर किसे दे दिया हमने यूरोब को, जन संक्या की दृष्टी से तीसरा नंबर इसके पास है, तो वाण, टू, ट्री, और यहाँ पर आ जायएगा North America कितन नंबर पर है, तो चार नंबर, और South America कितन नंबर पर है, तो पांच नंबर, तो अगर हम यहाँ पर कर ले तो ऑस्ट्रेलिया में आगी कि बात नहीं है देखो सीक्वल समझे हमने बात की पहले सीक्वल में हमने बात की बच्चो सबसे पहले हमने बात कर ली according to according to area लिख लो आप साथ में pen paper रखो according to area अगर हम बात करेंगे तो सबसे पहले मैं लूँगा एशिया महादीपो की अगर बात कर रहा हूं तो सबसे पहले लूँगा एशिया दूसरे नमबर पर बच्चों मैं ले लूँगा अफ्रीका दूसरे नमबर पर ले लूँगा अफरीका तीसरे नमबर पर बच्चों मैं लूँगा आपके यहाँ पर नॉर्थ अमेरिका यानि की उत्री अमेरिका ठीके ना, according to area बात कर रहा हूँ चौथे नमबर पर मैं ले लूँगा बच्चों दक्षिनी अमेरिका पांचवे नमबर बच्चो मैं ले लूँगा अंटार्क टिका क्या ले लूँगा अंटार्क टिका ले लूँगा ध्यान रहे यह महादीब और छठे नमबर बच्चो आ जाएगा आपके यूरोप और लास्ट साथ वे नमबर पर बच्चो आ जाएगा आपके आस्ट्रेलिय यह बात की मैंने किसके according to according to area according to area यह series है according to population according to population यानि कि जन संख्या के आधार पर pen paper आप लेकर बैठे हैं साथ में नोर्स आपको आप मिल सुके हैं तो नोर्स को आप निकाले वो भी आप साथ में देखेंगे तो population के according अगर बात करें तो सबसे पहले यहां पर अभी भी अपना प्रभुत्व जमाया हुआ है किसने एशिया दूसरे नंबर पर आ जाएगा अफ्रीका वही है तीसरे नंबर चेंज है जी तीसरे नंबर यहां पर होगा यूरोप यूरोप की जन दक्षिनी अमेरिका फिर छटे नंबर पर अगर बात करें तो छटे नंबर पर आएगा आपके आस्ट्रेलिया और लास्ट साथवे नंबर पर बच्चों आएगा आपके अंटार्क टिका समझ में आई की नहीं बात देखो हमने सीच सीख ली यह इसी तरीका होगा मैं बहुत सारी चीजे जो है बड़े आसान शब्दों में आपको समझा दूँगा मैं अब से याद करवा दूँगा आपको कि सर मज़ा आ गया आया की नहीं समझ में बिलकुल आया ना बहुत दोस्तों तक फैला दो बात पूरी की पूरी के ग्यान शाला जो है बहुत ही बैतरीन कक्षाएं आपको देने वाली है चलिए भी समझ में आगई एडिया के हिसाब से और पॉपुलेशन के हिसाब से आगे पढ़ते हैं और चीजों को समझते हैं अब मैं बात करता हूं महा दीपोगी तो हमने बात करी ली अब अगली बात करते हैं महा सागर की है ना तो महा सागर की हम बात करते हैं तो यहां पर आपके है पैसिफिक ओशियन देखो ओशियन और सी में क्या फरग है सी होता है छोटा है ना सी की अगर बात करूँ मैं समुन्दर की अगर बात यह Arabian Sea है जो तीन लिला के दर गिरा हुआ है यह Arabian Sea है पर ओशन की जहाँ पर बात आएगी बच्छो तो ओशन जो होता है तो पैसिफिक ओशन यहाँ है यहाँ है अब सर आप बताओ यह यह बड़ा मैं आज तक confusion होता है कि पैसिफिक ओशन यहाँ है यह वहाँ है अरे बच् दोगे तो सारा एक हो जाएगा पूरा का पूरा पानी तो यह की है बट उसको थोड़ा सा नाम हमने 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 हमारी सुविदा से दिया ध्यान रहे यह नाम प्रकरती नहीं दिया भगवान ने इनको नहीं दिये यह नाम हमने पढ़ाई करने के लिए अधियन करने के लिए पर्टिकुलर इस्थान को कोई इस्थान का नाम देने के लिए किया है तो यह आपकी हो गया पहला Pacific Ocean दूसरा आप देखिए यह देखिए S आकार का यहां बन रहा है कुछ दिख रहा है का S आकार का कुछ बन रहा है यह है आपके Atlantic महासागर क्या नाम है इसका अंटार्क्टिका के पास में है यह जो नीचे की साइड में यह जो महासागर फैला है यह है दक्षण महासागर क्या नाम है इसका दक्षण महासागर सर्दन ओशियन ठीक है इसका एक नाम Antarctic महासागर भी है ध्यान रहे Antarctic महासागर भी इसे कहते हैं बच्छो तो दोनों चीज़े आपको ध्यान रखनी है Antarctic Ocean भी इसे कहते हैं तो Antarctic महासागर भी यही है समझ में आगे दक्षिन महासागर यह जो S साइब बन गया यह Atlantic महासागर उसके अलावा और कहां पर है जी पहला हो गया एक दो तीन ठीक है यहां पर उपर की तरफ यहां यह जो दिख रहा है यह उपर वाला अब यह वाला पार्ट कैसर आपने सारे बता यह बिटा ध्यान रखें ग्रीन लेंड है क्या यह ग्रीन लेंड है कुछ बढ़ाने वाली बात नहीं है सारी चीजे बड़ी आसान हैं यह जो उपर वाला महा सागर दिखाहिए दे रहा है बच्चो इसका नाम है जिसका नाम देश के नाम पर हे उपर हिंड महा सागर इंडियन ओशियन ठीक है इंडियन ओशियन तो एक मात्र आपके महासागर है इंडियन ओशियन तो आ रही बात समझ मैं आपने किसकी बात कर ली सबकी बात कर ली तो अब मैं बात करूँ इसको थोड़ा सा और अच्छे से समझते हैं तो नमबर अगर दें अगर हम ठीक है नमबर सबसे बड़ा सबसे बड़ा महासागर कौन सा है अब सबसे बड़ा महासागर जब कहा जाएगा तो बेटा हम बात करेंगे उसकी लेंध के आधार पर भी बात करेंगे उसकी डेप्ट के आधार पर भी बात करेंगे और उसके वॉल्यूम के आधार पर भी बात करेंगे कि वो कितना लंबा है कितना बड़ा है कितना गहरा है उस आधार पर हम महासागर का distribution अगर करें तो सबसे बड़ा महासागर देखते पता चल रहा है कौन सा इजी प्रशांत महासागर है Pacific Ocean है first number पर कौन आ जाएगा आपके Pacific Ocean आ जाएगा थर नमबर पर आ जाएगा आपके हिंद महासागर तीसे नमबर पर कौन सा आ जाएगा हिंद महासागर अब चौथे और पांचे नमबर वारी बात है तो चौथे नमबर पर यहां पर है दक्षिन महासागर और पांच वा है आर्कटिक महा सागर तो यह हमने बात की according to death according to velocity उसी आदार, volume के आधार पर आयतन के आधार, आयतन मतलब कितना पानी उसके अंदर आ सकता है उस आधार पर अगर हमने देखा तो यह है ठीक है, अब मैं बात करूँ अगर coastal line के आधार पर coastal line के आधार पर किस में बाढ़ सकते हैं, तो pacific quotient अब भी first है Arctic quotient second number पर ही है और दक्षणी महा सागर यह आपके हिंद महा सागर तीसे नमबर पर ही है, बट इनका इसका number change हो जाता है, जब coastal line की बात होती है coastal line में यह चौथे पर और यह आजाएगा पांच वे पर, बस इतना ही फरक है और कोई बड़ी दिक्कत नहीं है तो बेटा देखो, धीरे धीरे चीज़े सीखेंगे कोई अपने को भागना नहीं है चीज़े बड़ी आसान है, आपको मज़ा आना चाहिए मैं तो इतना इचानता हूँ तो हमने क्या क्या सीखा हमने सबसे पहले बात क्या कर ली हमने सबसे पहले कॉंटिनेंट की बात की बेटा कॉंटिनेंट की जब बात की तो कॉंटिनेंट कितने है अपने, उनके कॉंटिनेंट की हमने सब को देख लिया भी according to area, according to population उसके बाद बिटा हमने क्या बात की उसके बाद हमने बात की कि भाया ओशन कितने है तो सारे ओशन के बारे में देख लिए कि कितने टाइप की ओशन है कौन सबसे बड़ा ओशन है कौन सबसे छोटा ओशन है उसके बारे में बात की आगे ना बात समझ में इजी है कोई दिक् मज में आए तो थोड़ा सा और चीज़े देख लेते हैं तीन चारे आप कह सको कि हाँ आज की क्लास हमारे लिए बहुत बेनिफीशल हुई है मैं इसी तरीके से आपको मैप से सारी की सारी चीज़े याद करवा दूगा और कोई गबराने वाली बात नहीं बिल्कुल अच्छ गलोब को बराबर दो भागों मैं बाड़ती है यह एक्च्छल में कोई लाइन नहीं ये एक इमेजनरी लाइन लाइन इसलिए आवशक है क्योंकि इस थान को नौटेट करती है बिधि आप कहाँ पने तो पूरा जीपीए सिस्टम कैसे काम करता है इन्हीं लाइन्स पर काम में बाड़ती है दो हेमिस्फेर में बाड़ती है दो गोलार्धों में बाड़ती है तो यह उपर वाला कहलाता है उत्री गोलार्ध और नीचे वाला कहलाता है दक्षिनी गोलार्थ यानि कि आपके नॉर्थन हेमिस्फेर और साउथन हेमिस्फेर समझार है ना बात नॉर्थन हेमिस्फेर और साउथन हेमिस्फेर अब ये जो line है ये कौन सी है ये है आपकी zero degree जिसका नाम है बेटा equator बहुत सारे बच्चे जो मेरे से पिसले साल पड़े हैं उन सबको ये चीजे बड़ी रटी है क्योंकि मैंने हर chapter में ही सिखाया है जो नए बच्चे है वो इसलिए ध्यान दे क्योंकि आपके basics कमजोर है अगर आपको अपने basics मजबूत कर लोगे तो मैं कहता हूँ कि इस geography हलवा है आपको मज़ा आएगा class बड़ी आसान लगेगी तो ये आपका equator है ठीक है ना equator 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 के उपर चले अगर हम तो equator से 23.5 degree जो भी चीज़े है ये 11th class की चीज़े है तो 11th के जो बच्चे इस वीडियो को देख रहे हैं तो वे ध्यान रखे कि सारी चीज़े मैं इद्दम describe करा के कराऊंगा कि कैसे कैसे हैं आज किवल हम introduction ले रहे हैं geography कि geography में हमें पढ़ना क्या of topic of cancer क्या नाम दिदेते हैं? topic of cancer. यान हिंदी में क्या देंगे? करक रेखा. क्या काह देंगे? है करक रेखा. ठीक है? और ये निचे एक line और है. ये भी 23.5 पर होथी नीचे की side में. इस 0 degree से नीचे की side में 23.5 पर एक line होती है. इसको बेटा बोलते है, topic of Capricorn. क्या बोल द पर समझाओ सर जी तो मैं पर बात कर लेते हैं तो यह यह गई आपकी पहली लाइन जिसको हमने नाम क्या दिया इक्वेटर यह गई आपकी दूसरी लाइन इसको क्या नाम दिया ट्रॉपिक ऑफ कैंसर यह गई आपकी तीसरी लाइन इसको क्या नाम दिया ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन तो यह साधातेज डिग्री वाली यह रही उपर 27 डिगरी वाली नीचे ये रही और 0 डिगरी वाली ये रही तो एक कुशन बना दूँ आपके लिए एक कुशन बताओ मैं आपको देखकर बताओ मेरे को कि ऐसा कौन सा कॉंटिनेंट है जहां से तीनो लाइने गुजर रही है ऐसा कॉंटिनेंट है दिखे बताओ ज्यांसे देख अफ्रीका जो है वहां पर क्या गुजर रही है तीनो रहे खाएं गुजर रही है अगली चीज देखते हैं यह जब हम बात करते हैं तो हमने बहुत में हमारे globe को बांड दिया अगली बात कम करें अब हम बात कर लेते हैं आपके देशांतर रेखाओ कोंत आँब हैं यह तो थे latitude एक बात करते हैं ल कर से लंगी दूड के लांगी दूड के बारे में छोटी बात और कर लेते मैं एक डम basic सिर्फ map के जो normal basic है जो आपने हो सकता है कि 9th में पढ़े हो 10th में पढ़े हो या छोटी कक्षाओं के अंदर ही पढ़ लिए हो वो चीज़े बता रहा हूं क्योंकि आप geography के अंदर आपने geography subject choose किया है और इसके साथ ही साथ आपने एक dream choose किया है कि मुझे ऐसा करना है मुझे इस subject को इस तरीके से पढ़ना है तो पढ़ना है तो आधार जीलाता है आपके आधार मजबूत होगा तो उस पर building बना दूँगा मैं गबराने की ज़रूरत नहीं है ठीक है ना जीरो से लेकर hero बनाने बड़ी बात समझा रहा हूं तो यहां पर देखो एक चीज और एक चीज और देखो अब हम बात करते हैं देशांतर रेखाओ के बारे में longitude कई बच्चे होते हैं सर यह latitude longitude हम भूल जाते हैं है ना इतना ध्यान रख ले latitude जो लेटी हुई है और longitude जो खड़ी हुई है बस देखा जीरो डिग्री latitude गुजरती है इसको बोलता है आपके प्राइम मेडिटेरियन लाइन इससे डिसाइड क्या होता है जी इससे डिसाइड होता है पूरे देश का टाइम कि भाई किस तरह टाइम जो आगे या पीछे चलता है इसने हमारे गलोब को दो भागों में अच्छा यह बड़ा असान सी चीज़ है कोई इसमें दिक्कत नहीं जैसे से आगे बढ़ता है वैसे वैसे टाइम जो इदर बढ़ता जाता है इदर टाइम कम होता जाता है ठीक है जीरो डिग्री वाली प्राइम मेरीडियन होगी अब एक चीज मैं तो और बता दूं आप यहां एक पॉइंट बन रहा है जंडूबाम देख दिख रहा है पॉइंट यह पॉइंट बन रहा है न यह पॉइंट है यह कहां मिल रहा है यह मिल रहा है गल्फ ऑफ गुनिया गल्फ ऑफ गुनिया में यह जो है यहां आपस में मिल रहा है बेटा देख समझ में आ गया क अपके आकांगशे रेखा ये और देशान्त्रे रेखा है longitude और latitude of low latitude वारा ये बने रहा है यह कौन सा है कौन सब्सक्राइब कर देंगे और बता देंगे लोगों को कि ग्यानशाला शुरू हो चुकी है जहां पर आनसर जो है आप लोगों के साथ जोग्राफी न केवल समझाते हैं बलकी दिखाते हैं थैंक यू फॉर वाचिंग देखते रहिए सीखते रहिए ग्यानशाला के साथ